प्रम दूद में ये डाल दो, प्यार आपके आगे पीछे गूमेगा, जी हाँ, यह इतनी पावर्फुल विधी है जिसके करते ही आप किसी को भी अपने वस में कर सकते हैं, अगर आप वसी करन करकर के ठक चुके हैं और आपको सफलता नहीं मिल पा रही हैं, तो आज हम एक ऐ ऐसी विधी एक ऐसा उपाई बताएंगे जिसके करते ही आप किसी को भी अपने वस में कर सकते हैं, किसी को भी अपने पास बुला सकते हैं, किसी से भी अपनी इच्छा अनुसार कारिये करवा सकते हैं, जी हाँ, यह सुनने में बड़ा ही अजीब लग रहा होगा, लेकिन यह इतनी पावरफुल विधी है, जिसके करते ही आपको इसका रिजल्ट आपके सामने होगा, आप घर बैटे, खुझ से इस विधी को कर सकते हैं, आपको नहीं किसी तांत्री, किसी बाबा, मोलभी, पंडित, किसी के पास जाने की कोई आव सकता नहीं है, आप यह विधी खुझ से घर बैटे कर सकते हैं, तो आपको क्या करना है, आपको गरम दूद लेना है, थोड़ा सा एक गिलास या आदा गिलास गरम दूद लेना है, और उसमें दो लोंग आपको डालनी है, लोंग के उपर कुछ वर्ड हम बताएंगे, वो वर्ड आपको बो यह वर्ड है, हुम, आपको लोंग लेनी है, और यह वर्ड बोलने है, हुम, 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 कितनी बार बोलने हैं, आपको यह वर्ड, ग्यारा बार, ग्यारा बार लोंग के उपर बोलने हैं, ठीक है, और अपने प्यार का नाम बोलना है, अपने प्यार का नाम बोलते हैंगे लोंग को टच करनी है इस प्रकार से टच करते रहना है और यह मंत्र बोलना है हुम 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 इस प्रकार से 11 बार इस मंत्र को बोलने के बाद अभी है लोंग सिध हो जाएगी सिध होने के बाद अपने प्यार का मन ही मन ध्यान करते हुए यह दोन लोंग उस गरम दूद के अ लेट जाना है और मन ही मन उसी इस्तरी पुरुस का ध्यान करना है जिसे आप प्यार करते हैं जिसे आप अपने करीब लाना चाहते हैं ऐसा समझे कि वह आपके पास चला आ रहा है चली आ रही है तो आपको ध्यान करना है उसी परकार से ठीक है अब जब दूद ठंडा हो और किसी पीपल या किसी भी विरक्स की जड़ में इसको छोड़ देना है इतना सकारी आपको करना है और घर चले आना है बस इतनी सी विदी आपको करनी है इतनी विदी करने के बाद आप देखेंगे जिस भी इस्त्री पुरूस गल्फरेंड बॉइफरेंड के लिए आपने है विदी करी है वह इस्त्रिपूरुस आपकी वसी भूत हो जाएगा आप से मिलने के लिए संपर्क करेगा आपके पास चलाएगा